आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप WordPress वेबसाइट के अंदर जिसमें आप GeneratePress Theme को यूज़ करते हो उसके अंदर आप कैसे आप ऐसे WhatsApp and Telegram channel का जो ज्वाइन बटन है वैसे कैसे आप ऐड कर सकते हो। ये जो Animated Join Button है WhatsApp and Telegram का, ये देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और जो भी वेबसाइट में अपना यूज़र आता है अगर उसको आपको रिकॉल करना है तो उसके लिए आपको WhatsApp चैनल का लिंक और Telegram चैनल का लिंक ऐड करना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। अधिकतर जो सरकारी रिजल्ट या जो योजना रिलेटेड वेबसाइट बनाते हैं वो तो पहले से ऐड करता था। आज की डेट में हर एक वेबसाइट में आपको मिल जाएगा। जो न्यूज़ वेबसाइट है उसके अंदर भी आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ जो ब्लॉग वेबसाइट बनाते हैं वो भी आज के डेट में ऐसे WhatsApp channel and Telegram channel का लिंक ऐड करते हैं। और जो भी मेरे भाई ये GeneratePress Theme यूज़ करते हैं उसको ये चीज़ अगर ऐड करना है तो काफ़ी आसान प्रोसेस आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जिससे आप फॉलो करके आप आसानी से GeneratePress Theme के अंदर ऐसे ही एनिमेटेड WhatsApp and Telegram का ज्वाइन बटन ऐड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे ऐड करना है। पहले ये वेबसाइट जो है इसके अंदर कैसा लग रहा है आप देख लीजिए। अगर इसे हम मोबाइल व्यू में खोलेंगे तो देखने में कुछ इस टाइप का लगेगा। जस्ट इसको हमने ऐसे ही डिजाइन नहीं किया है, ये एकदम एनिमेटेड तरीके से ओपन होता है और मोबाइल में एकदम रिस्पॉन्सिव तरीके से ओपन होता है। और ये जो एनिमेशन है हर टाइम आपको शो करेगा, तो इससे जो यूज़र आएगा आपके वेबसाइट में उसको इंस्टेंटली ये क्लिक करेगा। तो इससे क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र आपके चैनल में ज्वाइन करेगा। अभी इसे ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने WordPress वेबसाइट को खोलना है। यहाँ पे डैशबोर्ड के अंदर जाना पड़ेगा। अभी मैं प्लगइन में जाऊंगा तो यहाँ पे आप देखेंगे जनरेट ब्लॉक जो प्लगइन है यहाँ पे इंस्टॉल है। I think अगर आप GeneratePress Theme यूज़ कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप प्रीमियम थीम यूज़ कर रहे होंगे। ये काम करने के लिए आपको इसका जो प्रीमियम वर्जन यही रखना पड़ेगा। और आज की डेट में मेरे हिसाब से हर एक GeneratePress यूज़र जो जीपी प्रीमियम प्लगइन है उसको यूज़ करते हैं, क्योंकि काफ़ी कम प्राइस में मिल जाता है, मार्केट में फ्री में भी मिल जाता है। अगर आपके पास ये सभी चीज़ें नहीं है तो इसे आप परचेस कर सकते हैं हमारे वेबसाइट से, जो मैं बाद में बताऊंगा कैसे परचेस करना है, बट अभी मान के चलते हैं आपके पास ये चीज़ है। तो अभी जनरेट ब्लॉक प्लगइन को भी आपको इंस्टॉल करना है। अगर इंस्टॉल नहीं है तो ऐड न्यू प्लगइन में क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पे जो सर्च ऑप्शन आएगा, इस सर्च ऑप्शन में सर्च कीजिए जनरेट ब्लॉक। सिंपल सा वो प्लगइन यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे जनरेट ब्लॉक प्लगइन यहाँ पे आ गया है। अभी इसको इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लीजिए। और उसके बाद ये जो अपीयरेंस ऑप्शन है, अपीयरेंस ऑप्शन के अंदर जो GeneratePress ऑप्शन है इसमें भी आपको क्लिक करना पड़ेगा। और यहाँ पे जो मॉड्यूल्स ऑप्शन है, इस मॉड्यूल्स ऑप्शन में आपको ध्यान रखना है जो एलिमेंट्स मॉड्यूल्स है ये एक्टिवेट है। अगर एक्टिवेट नहीं है तो यहाँ से एक्टिवेट कर लीजिए। तो मेरा पहले से ही एक्टिवेट है। इसके बाद पेज को एक बार रिफ्रेश करना होगा एक्टिवेट करने के बाद। फिर यहाँ पे GeneratePress के नीचे आपको एलिमेंट्स ऑप्शन मिलेगा, तो इस एलिमेंट्स ऑप्शन में जाना पड़ेगा। अब यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स पहले से बना हुआ है, इसको आप नज़र ना रखें। आप सीधे यहाँ पे ऐड न्यू एलिमेंट्स में क्लिक करें। फिर यहाँ पे चूज ऑप्शन में जाकर ब्लॉक ऑप्शन को सिलेक्ट करके क्रिएट में क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आपका एक ब्लॉक क्रिएट होके आ जाएगा। अब इस ब्लॉक का नाम रखना पड़ेगा, इसका नाम रख देता हूँ ज्वाइन बटन। तो ज्वाइन अस बटन बोल के यहाँ पे हमने इसका नाम रख दिया है।
अभी हमें करना क्या है, यहाँ पे जो हुक नेम है, हुक नेम में हमें एक लोकेशन सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बिफोर हेडर ऐसा बहुत सारा ऑप्शन मिलता है, एकदम नीचे आना पड़ेगा। जो कंटेनर ऑप्शन है, इस कंटेनर ऑप्शन के अंदर आपको बिफोर मेन कंटेनर इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है और प्रायोरिटी में आप जैसे डिफ़ॉल्ट 10 है ऐसे ही आप रहने दीजिए। अभी यहाँ पे करना क्या होगा, यहाँ पे कोड को आपको पेस्ट करना होगा। तो इसके लिए आपको WP Jankari आपको गूगल में सर्च करना होगा। जैसे यहाँ पे मैंने WP Jankari सर्च किया तो हमारा वेबसाइट आ गया है। इसको आपको खोलना होगा और ये जो पोस्ट है इसको खोलना होगा। इसका लिंक आपको सीधा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इस पोस्ट का लिंक, तो इसको भी आप खोल सकते हैं सीधा डिस्क्रिप्शन से। तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक कोड, तो सीधा इस कोड को यहाँ से कॉपी करना है। फिर यहाँ पे जो ब्लॉक ऑप्शन है यहाँ पे आकर कंट्रोल we से पेस्ट कर देना है। बस हो गया, यहाँ पे आपका जो बटन है यहाँ पे आ गया है। अब यहाँ पे डिस्प्ले लोकेशन में क्या करना पड़ेगा, एंटायर साइट के जगह आपको करना होगा, यहाँ पे नीचे पोस्ट ऑप्शन में पोस्ट को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे ऑल पोस्ट यहाँ पे दिखाएगा। इसके बाद पब्लिश में क्लिक कर देना है। इसके बाद मैं क्या करूँगा, हमारा जो वेबसाइट है, एक मिनट मैं यहाँ से खोल लेता हूँ। अभी यहाँ से एक पोस्ट को खोल लेते हैं। जब हम पोस्ट को खोलेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये जो हमने एनिमेशन बटन का ऑप्शन यहाँ पे ऐड किया था यहाँ पे शो कर रहा है, बट यहाँ पे कुछ एनिमेशन शो नहीं कर रहा है, बट ये बटन यहाँ पे आ गया है। अभी एनिमेशन को शो करने के लिए करना क्या होगा, जो आपने यहाँ पे कोड कॉपी किया था उसके नीचे आना पड़ेगा। यहाँ पे आपको एक सी एस एस कोड मिलेगा, इसको भी यहाँ से कॉपी कर लेना है। फिर हमें हमारे वेबसाइट में कस्टमाइजेशन ऑप्शन में क्लिक करना पड़ेगा। एडिशनल सी एस एस में जाकर ये जो सी एस एस कोड हमने कॉपी किया था इसको कंट्रोल we से पेस्ट कर देना है। बस यहाँ पे आप देख पाएंगे एनिमेशन शो हो रहा है। अभी हम पब्लिश में क्लिक कर देंगे और इसे बंद करेंगे तो हो गया हमारा एनिमेशन बटन। अगर हमें इसके अंदर लिंक को ऐड करना है तो कैसे करना होगा मैं आपको फिर से बताता हूँ। यहाँ पे मैं क्या करूँगा, फिर से यहाँ पे एलिमेंट्स में आऊँगा, फिर यहाँ पे जो ज्वाइन अस बटन है इसमें एडिट में क्लिक करूँगा और उसके बाद जो ज्वाइन नाउ बटन है इसमें क्लिक करके यहाँ पे जो लिंक ऑप्शन है यहाँ पे आकर हमारा जो WhatsApp चैनल है या जो टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक सीधा पेस्ट कर देंगे। इसके बाद हमारा जो चैनल का लिंक यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अगर आपको टेक्स्ट को चेंज करना है तो यहाँ से सीधा आप टेक्स्ट को भी चेंज कर सकते हैं। तो लिंक को ऐड करना काफ़ी आसान है। तो ओवरऑल आप यहाँ पे अभी देख पाएंगे, आप अगर आप किसी भी पोस्ट को खोलेंगे, जस्ट एक पोस्ट नहीं, अगर आप किसी पर्टिकुलर कैटेगरी में जाइए और दूसरा कोई पोस्ट यहाँ पे खोल लीजिए, आप देखेंगे हर एक पोस्ट पेज के अंदर ये जो एनिमेशन Join Button है यहाँ पे शो करेगा। जब भी कोई यूज़र अपने मोबाइल से या अपने डेस्कटॉप से ओपन करेगा तो उसको सीधा ये नज़र आएगा। इससे क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र का अपना चैनल में ज्वाइन करने का चांसेस बन जाएगा। इससे आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र को अपने टेलीग्राम में, WhatsApp चैनल में ऐड कर सकते हैं और इसमें बेनिफिट भी मिलता है। मान लो आपने किसी भी आर्टिकल को गूगल डिस्कवर में लेके जाना है, अगर आपका पहले से WhatsApp चैनल में या Telegram चैनल में ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर जुड़ा हुआ होगा तो उसको सीधा आप उस लिंक को शेयर कर सकते हैं, जिससे सोशल ट्रैफिक ज़्यादा आएगा और आपका जो गूगल डिस्कवर में जाने का चांसेस है वो भी बढ़ जाएगा। तो आज की डेट में जो भी ब्लॉगर है उसको ये ऑप्शन यूज़ करना चाहिए और अगर आप GeneratePress यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली आपको यूज़ करना ही चाहिए। जो प्रोसेस मैंने आपको बताया है इसी प्रोसेस को फॉलो करने से आप बहुत ही आसानी से ऐसे animated WhatsApp and Telegram channel का जो बटन है उसको आप ऐड कर पाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही है। इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले आपको हमारे वेबसाइट के बारे में बताना चाहूँगा, W P light theme dot com के बारे में आपको पता ही होगा, अगर आप नए हो तो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको GeneratePress जो प्रीमियम थीम है उसके रिलेटेड बहुत सारे प्री डिज़ाइन टेम्पलेट मिलता है। आप यहाँ पे आकर चेक कर सकते हैं, जैसे सरकारी जॉब है, न्यूज़पेपर है, ब्लॉग वेबसाइट है, एफिलिएट ब्लॉग वेबसाइट है, ऐसे बहुत सारे अलग-अलग नीच के ऊपर हमने टेम्पलेट बनाए हैं जो आप पाँच दस मिनट के अंदर अपने वेबसाइट के अंदर ऐड कर सकते हैं। अगर आपको डिटेल्स जानकारी चाहिए तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक को चेक कीजिए, आपको डिटेल्स इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही है, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।